Hello everyone, welcome to SRG Study. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे UP board b.ed 1st year का जो एग्ज़ाम आपका होता है उसमें जो पहला पेपर है इसमें किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं और आपका जो स्ट्रेटजी होनी चाहिए कि कौन-कौन प्रश्नों को आपको तैयार करके जाना है जिससे आपको अधिक से अधिक मार्क्स मिल सकें। इसके लिए आपको वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। आइए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। जैसा का पहला पेपर हमारा 2021 previous year paper है और इसमें है knowledge and curriculum. ठीक है, knowledge, knowledge and curriculum first paper आपका होता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे होंगे ये तीन घंटे का होता है। इसका जो सेशन होता है वो जो टाइम है थ्री आवर का है और मैक्सिमम मार्क्स कितने हैं, अस्सी नंबर के हैं। ठीक है, टोटल आपका अस्सी मार्क्स होगा जिसमें तीन खंड होंगे। तीनों खंड को आपको बहुत सावधानीपूर्वक अटेम्प्ट करना है। जैसे कि यहाँ पे दे रखा है कि attempt all question from all section as per instruction, निर्देशानुसार सभी खंडों से प्रश्नों के उत्तर दीजिए। सेक्शन ए में, ए में पूछा जा रहा है जो कि खंड आ है, इसमें पूछा है, यहाँ पे नोट दे रखा है, नोट ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे सबसे पहले आप लोग। Attempt all question, give answer of each question in about twenty five words. सभी प्रश्न को यहाँ पे अटेम्प्ट करने हैं और जितने भी प्रश्न यहाँ पे दे रखे हैं सभी प्रश्नों के उत्तर देना है। प्रत्येक प्रश्न का उत्तर लगभग पच्चीस शब्दों में होना चाहिए। पहले पेपर की बात कर रहा है, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे टोटल आपके टेन क्वेश्चन है, प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का है। पहला प्रश्न यहाँ पे पूछा जा रहा है कि place of education in life, जीवन में शिक्षा का स्थान क्या है। ठीक है, इसी प्रकार से अगर देखेंगे सेकंड पेज पे आते हैं हम लोग। सेकंड पेज में सेकंड क्वेश्चन है differentiate between Vidya and अविद्या। विद्या और एवं अविद्या में अंतर स्पष्ट करना, ये भी आपका एक मार्क्स का होगा जो कि पच्चीस शब्दों में आपको लिखना होगा। प्रश्न नंबर तीन है concept of the philosophy of education, शिक्षा के दर्शन की अवधारणा बतानी है। प्रश्न नंबर चार है any two aims of idealism, आदर्शवाद के कोई दो उद्देश्य लिखने हैं। मीनिंग ऑफ द रियलिज्म, यथार्थवाद का अर्थ क्या होता है, इसका मीनिंग लिखना है आपको, एक नंबर का होगा। डिफाइन सोशियोलॉजी, समाजशास्त्र को परिभाषित करना है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रश्न नंबर सिक्स है any two principles of curriculum, पाठ्यक्रम के कोई दो सिद्धांत आपको हमेशा याद रहना चाहिए। पाठ्यक्रम से रिलेटेड आपका अगर सब्जेक्ट ही पाठ्यक्रम है तो आपको पाठ्यक्रम के बारे में जानना अति आवश्यक है, वहाँ से जरूर आपके प्रश्न पूछे जाएंगे।
प्रश्न नंबर एट्थ है डिफाइन कल्चर, संस्कृत को परिभाषित कीजिए। कल्चर हमारा क्या है, संस्कृत क्या है, इसको परिभाषित करना है। उसके बाद प्रश्न नंबर नेक्स्ट देखते हैं, थर्ड पेज पे आते हैं। प्रश्न नंबर तीन है मीनिंग ऑफ डेमोक्रेटिव वैल्यू, यानी प्रजातांत्रिक मूल्य का अर्थ लिखना है। प्रजातांत्रिक मूल्य का आपको अर्थ एक यानी कि पच्चीस शब्दों में कम से कम ये होने चाहिए। प्रश्न नंबर लास्ट है इसमें खंड आ से, इसमें पहले प्रश्न पूछा गया लास्ट वाला, डिफाइन मॉडर्नाइजेशन, आधुनिकीकरण की परिभाषा, आधुनिकीकरण की परिभाषा लिखनी है। और अब आते हैं हम लोग सेक्शन नंबर बी पे। यहाँ पे ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे, नोट्स क्या दे रखा है। नोट यहाँ पे देखा है, note attempt all question, give answer of each question in about 200 words, यानी कि सभी प्रश्न के उत्तर देने हैं, प्रत्येक प्रश्न का उत्तर लगभग 200 शब्द में होना चाहिए। यहाँ पे जितने प्रश्न दे रखे हैं सभी के उत्तर देने हैं चाहिए देने हैं, लेकिन सभी प्रश्नों के उत्तर जो होने चाहिए कितने शब्दों में होने चाहिए, 200 शब्दों में होना चाहिए। यानी कि यहाँ पे आपको आठ नंबर के पाँच प्रश्न होंगे, ठीक है। आठ नंबर के प्रत्येक प्रश्न कितने नंबर का होगा, आठ नंबर का होगा। टोटल पाँच प्रश्न खंड बा से आपको अटेंड करने हैं। बात करते हैं पहले प्रश्न की इसमें, और हर प्रश्न के जैसे पांच प्रश्न यहाँ पे दिए रहेंगे और पांचों जो प्रश्न रहेंगे उसके अथवा यानी कि ऑप्शनल भी होंगे, यानी अगर आप उसको नहीं करना चाहते इस प्रकार से यहाँ पे देख पा रहे होंगे। जैसे कि दे रखा है प्रश्न number second, describe the need of philosophy and education, शिक्षा के दर्शन की आवश्यकता का वर्णन कीजिए। अथवा अगर आपको यह नहीं आ रहा है तो आप इसको छोड़ दीजिए, आप सेकंड क्वेश्चन को कर सकते हैं इसमें से। इसमें लिखा है discuss the relationship between philosophy and education, शिक्षा एवं दर्शन के संबंध की विवेचना कीजिए। इसमें से एक प्रश्न ही करने हैं, ठीक है। इस प्रकार आप थर्ड प्रश्न इसमें है होगा। प्रश्न नंबर तीन इसमें पूछ रखा है एक्सप्लेन सत्यम शिवम एंड सुंदरम, सत्यम शिवम सुंदरम की व्याख्या करनी है। अगर आपको ये नहीं आ रहा है तो आप ये कर सकते हैं, discuss the aim of education of programmings programmatics, तो आपको प्रयोजनवाद शिक्षा के उद्देश्यों की विवेचना करनी है। या प्रश्न नंबर चार की बात करते हैं। प्रश्न नंबर चार में पूछ रखा है how should be method of teaching according to Mahatma Gandhi, यानी कि महात्मा गांधी के अनुसार शिक्षण विधि कैसी होनी चाहिए। या अगर आपको ये प्रश्न नहीं आता तो आप इस, इसमें अथवा कर सकते हैं influence of Vedanta darshan on modern education, आधुनिक शिक्षा का वेदांत दर्शन का प्रभाव। उसके बाद नेक्स्ट प्रश्न है, प्रश्न नंबर पाँच है what has been said about God and soul in Buddhism, बौद्ध धर्म बौद्ध दर्शन में ईश्वर और आत्मा के विषय में क्या कहा गया है। अगर आपको ये प्रश्न नहीं आता तो आप ये प्रश्न कर सकते हैं describe the role of teacher in development of sociology change, यानी कि सॉरी सोशल चेंज, सामाजिक परिवर्तन के विकास में शिक्षक की भूमिका का वर्णन कीजिए।
प्रश्न नंबर सिक्स है, what is the main aims of modernisation, आधुनिकीकरण के मुख्य उद्देश्य क्या है, या आप यह कर सकते हैं discuss the development of Indian culture, यानी कि भारतीय संस्कृति के विकास की विवेचना कीजिए। उसके बाद हम लोग सेक्शन सी की तरफ आते हैं। सेक्शन सी के बात करते हैं तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ से आपको तीस मार्क्स मिलते हैं, तीस नंबर आपके सिक्योर होते हैं सिर्फ दो क्वेश्चन दो क्वेश्चन को करने से। सेक्शन सी में अगर हम बात करते हैं खंड सा की, तो ध्यान से पहले पढ़ेंगे attempt any two questions, give answer of each question in about 500 words, यानी कि यहाँ पे सिर्फ दो ही प्रश्न आपको सॉल्व करने हैं और उसमें आपको किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर देना है। प्रत्येक प्रश्न का उत्तर जो होना चाहिए लगभग 500 शब्दों में होना चाहिए। एक जो प्रश्न होगा आपका 15 नंबर का होगा, टोटल दो प्रश्न होंगे, यानी इसकी जो मार्क्स होगा 30 मार्क्स का होगा। ठीक है, यहाँ पे सातवें प्रश्न की बात करते हैं। यहाँ पे आपको सात है, आठ है, नौ है, दस है, ठीक है, इस प्रकार से दस क्वेश्चन यहाँ पे सात आठ नौ दस, इसमें से सिर्फ आपको दो ही प्रश्न करने हैं। तो अगर हम सातवें क्वेश्चन की बात करते हैं, क्या पूछ रखा है कि what the concept of sociology in education, describe the relationship between sociology and education. शिक्षा के समाजशास्त्र की क्या अवधारणा है, समाजशास्त्र एवं शिक्षा में संबंध का वर्णन कीजिए। पहला प्रश्न तो ये हो गया। सेकंड प्रश्न है describe the role of family in the process of socialization. समाजीकरण की प्रक्रिया में एक परिवार की भूमिका का वर्णन कीजिए। या तो आप यह कर सकते हैं, दो प्रश्न ही करने हैं। प्रश्न नंबर तीन इसमें नौवां है, what should be curriculum and method of teaching according to naturalism, यानी प्रकृतिवाद के अनुसार पाठ्यक्रम एवं शिक्षण विधियां क्या होनी चाहिए। प्रश्न नंबर दस है describe the relationship between aims of education and curriculum. शिक्षा के उद्देश्य एवं पाठ्यक्रम के बीच संबंध का वर्णन कीजिए। ये टोटल आपके सात है, आठ है, नौ, सात आठ नौ दस, यानी चार प्रश्न यहाँ पे दे रखे हैं। चार प्रश्न में से आप दो छोड़ सकते हैं, दो कर सकते हैं। इसमें से जो भी आपको प्रश्न आता होगा अब उसमें से आप इसको अटेम्प्ट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपने 2020 और 19 या 19, 20, 21 का पेपर अगर आप पढ़ लिए हैं तो आपके जो अस्सी मार्क्स होते हैं, अस्सी में से आप एटलीस्ट कम से कम सिक्सटी प्लस नंबर आसानी निकाल सकते हैं। सिक्सटी, सेवेंटी, सेवेंटी मार्क्स तक आप आसानी से ला सकते हैं अगर आपने previous year को, जो previous year के जो आपके पेपर होते हैं आप देखेंगे, जब भी पेपर उठा के देखेंगे देखो यही सब प्रश्न जो होते हैं आगे पीछे करके यही सब प्रश्न पूछे जाते हैं। तो आपको सिर्फ वही प्रश्न करके जाना है जो कि आपको previous year में पूछे गए हैं, आपको इससे ज़्यादा पढ़ना नहीं है। अगर आपने पढ़ लिया तो जो एक मार्क्स के होते हैं वो भी आपको आसानी से प्रश्न भी कर सकते हैं। तो ध्यान से आपको सबसे पहले क्या करना है, अगर आपके पास टाइम नहीं है, अभी आपके पास काफ़ी टाइम है, दस पंद्रह दिन का जो समय होगा, सितंबर अठारह के एग्ज़ाम है कि कब है आपका एग्जैक्ट हमको नहीं पता, लेकिन इस सितंबर में ही आपका एग्ज़ाम है। तो दोस्तों अगर आप सिर्फ प्रीवियस ईयर पेपर को करके जाते हैं, 2021 का हो गया, 2020 का हो गया, 2019 का हो गया, तो आप एक बार पेपर को मैच कराइएगा। मैच कराने से पता चल जाएगा कौन से प्रश्न कितनी बार रिपीट होते हैं। यही सब प्रश्न होते हैं, हमेशा रिपीट होते रहते हैं और आसानी से आप अच्छे से अच्छे मार्क्स स्कोर सक स्कोर कर सकते हैं। इसलिए आपकी स्ट्रेटजी की होनी चाहिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को जरूर सॉल्व करके जाइए। अगर आपने इसको सॉल्व कर लिया, आसानी से आप सिक्सटी प्लस मार्क्स आसानी से सिक्योर कर सकते हैं। एट्टी में, आउट ऑफ एट्टी में से आप सिक्सटी आसानी से गेन कर गेन कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं इसके सेकंड पार्ट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।